नमस्कार दोसों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपको बता दें कि 24 दिशमर के शुबर 11 बजेशे जिया दोसों ये शुमशे गरों के कुछ ऐसे इस्तती बनेगी गरों में कुछ ऐसे गोचर होने वाले हैं जिन के कारण आपके जिनकाल में अनोखे बदलाव आपको देखने को मिलेंगे जिया दोसों आपको बता दें कि ये शुमें आपको अपने आँखों पर यकीन होगा लेकिन दोसों आपको बता दें कि गरों की ये शुमें कुछ ऐसे इस्तती होने वाली है जिन के कारण आपक युड़े जो पी आर्तिक तंग्या हैं खत्म होने वाली है पारुल जुन में जो भी नौक जोंग चल रहे हैं दोस्तों में शबी शमापत होंगे यश में आपके घर के महाल में आपको ब्रिद्धी देखने को मिलेंगे कारिचत में भी आपका बोश तारिफ करने वाले हैं और आपको शादे शाद दोस्तों बता दे कि यश में आपके जो भी दुश्मन हैं आप शीप रास तोंगे और आप शे माफी भी मांगने वाले हैं तो दोस्तों इसे में गरहों के इस्तिती आप शबी के लिए बहुत लाब गारी रहने वाली है यह शे में दोस्तों आप वीडियो को बिलकुल ही मिश्णा करें और सुरू से लेकर अंदर तक जरूर देखें क्योंक mentors इन में आप सभी महत्पों जरनगारीखों झानेंगे कि यह में आपको किने चेत्रों को लेकर शावधा नेन ओंगे कोन्सरे कारे भागी चलोंगे किने चेत्रों में कारकरश्या आपको लाकी प्रावत होगी तो दोस्तों अंदर तक दिखेगा उसे पहले दोसों जो वेक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माताद लिखेगा गुरू जी का शीरा जिरबात प्राप करेगा तो दोसों जरूर लिखेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोसों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और पर श्रेट कर लें तो ऐगर दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों याश में कुछ पुराने मद भी दूर होंगे तथा आपसी समधों में पुनह मद उरताएंगी आपको बदा दें कि याश में जमकर मेहनत करने का श्रम्य होगा और शब्लता भी निसीद है दोस्तों आपके विन्मर स्वभाव से आपकी लोग पर रिताता था साख में भी याश में बृद्धी होने वाली है इसको परांद दोस्ते याश में आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किसी किसी समय ठकान वा फिर तनावक विज़शे आपने नकार्तमिक विचार भी हावी हो शकते हैं लेकिन आपको याश में अपने मनोबल दोवरा उश पर काबू पाने की कोसिश करने चाहिए इनमें आप याश में सक्षम रहेंगी दोस्तों कुश्मे से अध्यात्मी गद्धियों में भी शमे को वधित करें तदा अपनी बनाई हुई नितियों पर भी कारे करें या आपके लिए याश में बैतर होंगे और शुप्रान तोसी याश में आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि कड़ी मेहनत के बावजुद भी पश्तितियों में बन चाहा पदलाओ नौद एकपन आपके लिए चिंता का कारण भी हो सकता है अधिक चिंता के कारण आप उपनी शमता के नुश्वार काम नहीं कर पाएंगे जो बातें आपके पक्ष में हैं उनका अधिक फाइदा उठाने की याश में खुदूस करने और जिन बातों पर आपका नेंतरन नहीं है यश्वी बातों को अभी अधिक महतों नौद देते वे आपको काम को करते रहना चाहिए अपने भविश में आगे बढ़ते रहना चाहिए इसको प्रान दोसे यश्वार में आपके लिए सुनोगे आपको बता दे कि 200 यश्व में खर्चाओं के सिती बने रहेगी फ्रतु आई के श्रोद भी यश्वी बैतर होने वाले हैं इसे दोसों खर्चाओं की परिशानी नहीं रहेंगी आपको बता दे कि शंतान के शमस्याओं को सुनना और उसका समधान करना उनके आत्मिश्वास को और दिक बढ़ाएगा तो दोसों जरूरी यश्मी आप उन पर ध्यान दे उनके शमस्याओं को समधान करने में उनका मदद करें इसमे दिन की शुरुवात में कुछ कारियों में रुकावट आने से टेंसन रह शकती है परन्तु आपको बदा दें कि देरे देरे शुब शमान हो जाएगा या शुबेश शकारतमक दिश्टी कौन रखना आपके लिए अतियाउशव होगा तो इन पर ध्यान दें बायों के स साथ भी संब्द मदूर बना कर रखें यह आपके लिए अश्मे बहतर शाविद होंगे और इसके उप्रांत से आपके लिए दोस्तों आपको बदा दें कि अपने लक्षों की तरब बढ़ने के लिए आपके प्रितन और अधिक बढ़ने होंगे आपको बता दें कि अभी आप खुद के प्रती अधिक जागरुग हो रहे हैं इसके वज़ाशे आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं इस बात का फर्क करना आपके लिए अशान रहेगा आपको बता दें कि परिवार के शाथ सम्मन ठीक बनाने की यह में आपको कोशिच करना चाहिए यह आपके यह बहुष के लिए बहतर होंगे इसके साथ दोस्तों बसों की गलतियों में उन्हें डांट फटकार के बजाए फ्यार से समझाने का प्रत्न करें इससे उनका आत्मिश्वास बढ़ेगा और शवाव को शरल वह पर मधूर बना कर रहें कटूरता पूर्ण वायवार्शे इसके वज़र समाज में आपका छवी इसमें बिगड़ सकती है या पिर आपकी छवी में अश्में आ चाह सकती है तो दोस्तों इन पर जलूर धयान दे यह आपके लिए इसमें भैतर शाबिद होंगी और इसके प्रांति हैं आपके लिए उसमोंगे दोस्तों आपको करते हुए अपने किरिती करने में आपको ध्यान दने क्या और शरता होंगी आपको बता दें कि जो समय होंगे आपके लिए मन में बढ़ रहे नकार्वक भीचारों को पज़ेंशे आपके खुद के प्रती ही नकार्वकता बढ़ रही है तो दोस्तों इन पर आपको इसमें र दोस्तों आपको बता दें कि किसी नई दिकी व्यक्ति की शमस्या को हल करने में आपका खाब्दी समय वहतित भी होगा और इशा करने से आपको आत्मी खुशी और अनुभती भी होने वाली है आपको बता दें कि कोई शौक पुरुन शमाचार मिलने से मन में उदासी रह सकती है दोस्तों कोई शमय धार्मी गत्वा अध्यात में गत्विकों में भी शमय को उतित करें इससे आपको शुकून मिलेगा युवाओं को अपने केरियर समंदी किसी प्रजक्ट में विफलता मिलने से दोबारा प्रयाश करना पड़ सकता है और इसको प्राण दोस्तों ये शमय आपको बदा दें कि पेसे समंदी दियादी कोई वैवार हुआ है तो दोस्तों उससे जुड़े कागजात को ये शमय स कोसित करना चाहिए ये आपके लिए शमय बैतर शाविद होगी और इसकी प्राण दोस्तों ये शमय ये वैशाय के लिए शमय होगा ये निवेश आपके लिए शाविद होगा दोस्तों आपको बता दें कि शमय वेर्थ किये बिना तुर्णत इन्हें हाशिल कर लें ये आपके लिए शमय बैतर होने वाले है और इसके प्राहन दोस्ते शमय आपके केरेर के लिए जो समोंगे आपके वायसाई के लिए जो समोंगे दोस्तों आपको बता दें कि ये शमय ऐसाइक कारियों में ग्रह श्तितियां ज्यादा अनुकुल नहीं है इसलिए दोस्तों सांती पुन तरीकेश इस समय को वहितित करें शावधनियों को बढ़ते हुए आगे बढ़ें तब ही जाकर आपके शबलता में कोई आच नहीं आने वाली है आपको बता दें कि किसी भी क कारे में पेशा निवेश करते हैं में किसी अनुभवी व्यक्ति की शला मशवरा जरूर लें यह आपके लिए बहतर होंगे बहुता में आकर बिना सुचे समझे कोई भी जो है दुसरों के उजनाओं पर अनुसरान करना आपके लिए इसमें गलत रहेगा तो दोस्तों इन ऑप शावधानी बरते हैं यह आपके में आपकी के लिए उएसमें बहतर शाभगर होंगे आपके वायिशाय के आपको बता बात दि कि कारेश few कारें अपनी निगरानी करें में करवाएं यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों यह में इस्टाप आधी पर जो निग्राली रखना आपके लिए अतियाप्शों होगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट से समधित वह शाय में भी यह में अच्छा मुनापा होने की संभाना बन रही है नोकरी में अच्छे कारियों समधित कोई शमस्या दूर हो शकती है अगर कोई नया वाइपार या फिर नया काम सुरू करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सुरू करने जा रहे हैं तो अत्यद्विक मेहनत के बाद ही आपके काम बनेगे लेकिन मेहनत करेंगे तो शफलता आपको जरू मिलेगा इसलिए दूस्तों हिम्मत ना हारें तथा प्रयारस करते रहें नोकरी पेशा लोगों को ओफिश का महौल चुए खुश्मा बना कर रखने में आपका इज़त परत्पेशिचा में भी बड़तरी होने वाली है और इसको प्राहत दोस्तिने अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात क प्राहत दोस्तों पारियों वातरों ने खुश्मा बना रहेगा प्रंतु घर के किसी सदस के स्वास को लेकर यह समय चिंता रह सकती है और इसको प्राहत दोस्तों यह प्रेम शंबनों में नहीं देखिया तो बढ़ेंगी अब वायतों के लिए भी कोई अच्छा रिस्ता आने की उम्मीद बन रही है और इसकी प्राहत दोस्तों में आपके लिए समयोंगी आपको बता दें कि पती पतनी का सवयोग आत्मों रवाया घर में शुक्सांति का कारग बनेगा मित्रों के शादवी मेल जोल तदा गेट विदर सबको खुशी देने वाली है और इसकी स् यह आपके श्वास के लिए भैतर शावित होंगे और इसके प्राहत स्वास आपका अंतों में उत्तम होगा अगर आप शावधनी को बढ़तेंगे वैस्ति दिंचरियार रखकर आप और इसमें स्वस्त और उर्जवान महसूस कर सकते हैं तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान भागी शाली रहने वाँ हैं मैं आपको बदा दें कि दूस्तों अपने विचारों और मानुषी की स्यृतियों को श्रकादों नमाकर रखें ओपरD दो